Welcome back to my channel. अभी कुछ दिनों तक ऐसी वीडियो आने वाली है मतलब ऑडियो के अंदर, क्योंकि अभी क्या है, चार पाँच दिन पहले मेरा एक्सीडेंट हो गया था और काफ़ी डैमेज हो गई है मेरी बॉडी। मेरे लेग में भी चोट आई है, हैंड में भी और थोड़ी बहुत गले में भी, बट अभी वो ठीक है। लेकिन आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपके साथ बना रहूँगा और आपको डेली अपडेट करता रहूँगा। जैसे कि हर संडे वीडियो आती थी और अब आती भी रहेगी और वीक में भी एक दो वीडियो आती रहेंगी। तो जैसा कि आपको वीडियो का थंबनेल या टाइटल देख के पता लग गया होगा कि वीडियो के अंदर क्या होने वाला है। जैसा कि बहुत सारे बच्चों ने Delhi यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन लिया है, तो उन्हें किन किन बातों का ध्यान रखना Delhi में आते वक्त, जो नॉर्मल सी बातें हैं लेकिन उनके लिए बहुत बड़ी बातें हो सकती हैं, मतलब नॉर्मल बातें लेकिन बहुत बड़ी एक स्टूडेंट के लिए हो सकती हैं। जैसे कि बहुत बच्चों के डाउट आ रहे हैं कि कितना एक्सपेंस रहता है Delhi के अंदर, और पीजी से रिलेटेड आते हैं, उसके बाद काफ़ी रहने से रिलेटेड भी आते हैं। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो फर्स्ट टाइम आते हैं Delhi के अंदर तो वो बहुत टेंशन में रहते हैं। ये बहुत स्वाभाविक है, मुझे भी बहुत टेंशन हुई थी जब मैं फ़र्स्ट टाइम आया था। कईयों के तो रिलेटिव्स रहते हैं, कई ऐसे होते हैं जिनके रिलेटिव्स नहीं रहते और बिहार साइड से आते हैं, केरला मतलब साउथ साइड से आते हैं, नॉर्थ ईस्ट साइड से आते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब भी आप आते हो Delhi में तो आपको अनजान व्यक्तियों से दूर रहना है, क्योंकि क्या होता है, भगवान जाने उन्हें कैसे पता लग जाता है, वो आपको पहले फंसा लेते हैं अपने झांसे में, उन्हें पता लग जाता है ये बंदा नया है और आपसे कुछ ना कुछ अमाउंट ले लेते हैं वो कैसे ही फंसा के। मेरे कई दोस्तों के साथ ऐसा हुआ था। ऐसा नहीं है कि मैं ये सारी बातें बता के आपको डरा रहा हूँ, बस मैं आपको पहले अवेयर कर रहा हूँ कि आपके साथ वो सब ना हो जो मेरे साथ और मेरे दोस्तों के साथ हुआ है। मतलब ऐसा नहीं है आपसे पैसे ज़बरदस्ती छीन लिए जाएंगे, बस यही होगा कि मतलब वो साधु वाधु एंड ऑल होते हैं ना, वो कुछ भी ऐसे करके झाड़ फूक करके कह देते हैं कि ये हो जाएगा, पाँच सौ रुपये दे दो, वो हो जाएगा, पाँच हज़ार सौ रुपये दे दो, हज़ार रुपये, ऐसे करके कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत अमाउंट ले लेते हैं आपको डरा के। और भाई जब हम कहीं नई जगह जाते हैं तो इंसान सीधी सी बात है कि डर जाता है, हाँ यार हो सकता है, तो दे देता है। तो डरना नहीं है आपने कि हाँ भाई इस आवा मतलब इस वीडियो के बाद ऐसा लगेगा यार Delhi तो बड़ी ख़राब है, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस मैं आपको अवेयर कर रहा हूँ, अवेयर होना चाहिए आपको हर चीज़ से रिलेटेड। तो आप में से कई भी ऐसे बहुत सारे होंगे जी जिन जो ये बातें सुन रहे हैं तो उनको पता भी होगा इन सब बातों के बारे में जो मैं बता रहा हूँ। और सेकंड नंबर, आपको अपने फ़ोन का बहुत ध्यान रखना है। जैसा कि अब Delhi यूनिवर्सिटी में बहुत बच्चों ने एडमिशन लिया, वो आएंगे Delhi के अंदर, पहली बार विज़िट करेंगे, तो ये बहुत ज़्यादा जो फ़ोन चोरी होते हैं रेसिडेंशियल एरिया बस स्टॉप से होते हैं। तो आपने खासकर भीड़ वाले इलाके और फ़ोन वाले इलाके पर अपने फ़ोनों का ध्यान रखना है। मेरा भी ये मेरे साथ भी हुआ था इंसिडेंट, बट उस दिन मेरा दिन अच्छा था कि मुझे अपना फ़ोन वापस मिल गया उसी स्टॉप पे, पकड़ लिया था बेसिकली उस चोर को। तो आपने अपने फ़ोन का बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि हाँ, आपको नहीं पता, लेकिन उन चोरों को पता है कि आप Delhi में नए हो। आपको नहीं पता कौन चोर है कौन चोर नहीं है Delhi के अंदर, लेकिन उन चोरों को क्लियर पता है कि आप नए आए हो, फर्स्ट टाइम आए हो, और वो काम कर देते हैं। सेकंड बात आप करते हैं कि कितना एक्सपेंस आ जाता है नॉर्मली। देखो क्या है कि पीजी जब आप लेते हो, और काफ़ी बच्चे पीजी लेते हैं, वही मतलब लेना पसंद करते हैं, और बेसिकली मैं यही कहूँगा आपको वही लें, उसी में ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है इंसान। तो जो पीजी आप लोगे, या तो आप लोगे सिंगल, या आप लोगे डबल शेयरिंग, या आप लोगे ट्रिपल शेयरिंग। तो जो ट्रिपल शेयरिंग का एक्सपेंस आता है नॉर्मल खाने से लेके रहने का, वो आ जाता है लास्ट पाँच, साढ़े पाँच, छः हज़ार, मैक्सिमम छः हज़ार और मिनिमम साढ़े चार हज़ार, इसके बीच में रहता है। डबल शेयरिंग में आता है छः से लेके सात हज़ार के बीच में विद फूड, साढ़े सात, मतलब मिनिमम जो होगा वो साढ़े छः होगा और मैक्सिमम जो होगा वो साढ़े सात होगा, उससे ऊपर नहीं आता। सिंगल में रहते हो तो वह आठ, साढ़े आठ भी पहुंच जाता है, उतना ही रहता है, उससे ज़्यादा नहीं रहता। ये तो रही खाने की बात, खाने और पीजी की बात। नॉर्मली उसके अलावा कितना एक्सपेंस हो जाता है, तीन हज़ार, चार हज़ार, उससे ऊपर नहीं है। तो ओवरऑल जो एक्सपेंस की बात करते हैं वो आता है लास्ट आपका बारह, साढ़े बारह, तेरह हज़ार तक आ जाता है अगर आप डबल शेयरिंग या सिंगल शेयरिंग में रह रहे हो। और आप ट्रिपल शेयरिंग में रहोगे तो आपको लास्ट आठ नौ हज़ार तक आपका काम चल जाता है। जिन कई बच्चे पीजी के लिए बहुत टेंशन है, तो मैं आपको बता दूँ कि अगर आप सुन रहे हो कि शाहदरा अच्छा नहीं है, जैसे आपने shyamlal college में एडमिशन लिया है, तो कई सारे मेरे कमेंट आ रहे हैं कि भैया कई लोग बोल रहे हैं शाहदरा अच्छा नहीं है। तो मैंने भी यही सुना था कि शाहदरा अच्छा नहीं है, बट ऐसा नहीं है। मेरे साथ के बहुत लोग कॉलेज के पीछे पीजी लेके रह रहे हैं, वहाँ पे बहुत सारे पीजी हैं। और मैं तो बेसिकली लक्ष्मी नगर में रह रहा हूँ, क्योंकि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया भी था कि मैं अपनी कोचिंग भी कर रहा हूँ यहाँ से और कॉलेज भी चला जाता हूँ। बेसिकली Delhi यूनिवर्सिटी जो होती है आपको डीटीसी की जो फैसिलिटी है वो प्रोवाइड कर देती है। मतलब आपको पाँच महीने का कार्ड जो होता है डीटीसी का, वो पाँच पाँच सौ रुपये में बन जाता है, पाँच सौ पंद्रह रुपये में पाँच महीने के लिए। आप फ्रीली उस कार्ड से पूरी Delhi में ट्रैवल कर सकते हो डीटीसी के अंदर, किसी भी बस के अंदर, एसी नॉन एसी। अगर आपको इसके अलावा भी कोई डाउट रहता है <clears throat> तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। बेसिकली मुझे यही बताना था कि आप Delhi में आ रहे हो तो आपको किन किन दो तीन छोटी बातों का ध्यान रखना है। और मैं आपसे अभी मिल नहीं पाऊँगा, अगर आप सोच रहे हो, कई सारे बच्चों से मेरी काफ़ी अच्छी जान पहचान हो गई है, तो वो सोच रहे हैं कि भैया हमसे दो नवंबर या तीन नवंबर को मिलेंगे कॉलेज, तो इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं आपसे मिल नहीं पाऊँगा। मैं आप लोगों से हो सकता है जब मेरा ncc का इनरोलमेंट होगा बारह तेरह अक्टूबर को, तब मैं एक दिन के लिए कॉलेज आऊँगा, तब आप लोगों से ज़रूर मिलूँगा अगर आप मिलना चाहते हो तो मेरे से। नहीं तो फिर सिक्स सेमेस्टर में तो मैं कंटिन्यू करूँगा जब मेरा हाथ बिल्कुल फिट हो जाएगा, उसके बाद ही मैं आऊँगा कॉलेज। अगर आपको कोई डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लें। और जो भी shyamlal college से हैं या Delhi यूनिवर्सिटी से हैं और जो और इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कॉलेज के रिगार्डिंग या अपडेटेड रहना चाहते हैं, तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।
और अभी मैं ncc इनरोलमेंट का जो भी सिलेबस रहेगा या डेट रहेगी वो सभी मैं अनाउंस कर दूँगा अपने यूट्यूब चैनल पे भी और अपने Instagram id पे भी, और श्यामलाल का ncc का पेज है उसे भी आप फॉलो कर लें, वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अब देखने के लिए तो नहीं बोलूँगा, सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी आपको ऐसे सुनना पड़ेगा, पाँच छः वीडियो ऑलमोस्ट आएंगे ऐसी। उसके बाद तो जब मेरे मैं फिट हो जाऊँगा, जब मेरा हाथ पैर हो जाएंगे चलाने लायक, तब मैं आपसे वीडियो में मुलाकात करूँगा। तब तक के लिए राधे राधे।